नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, कच्ची हल्दी के आइए फ़ायदों के बारे में आज हम सभी जानते हैं। हल्दी के खास गुणों से अमूमन हर कोई परिचित होता है। भारतीय खाने की हल्दी के बिना कल्पना करना भी मुश्किल है। हल्दी का उपयोग पाचन तंत्र को सुधारने में, सूजन को कम करने में और शरीर के शोधन में हजारों सालों से उपयोग किया जा रहा है। इसमें पाया जाने वाला तत्व करक्यूमिनोइड्स और वोलाटाइल तेल कैंसर रोग से लड़ने के लिए भी जाना जाता है। सर्दियों के मौसम में हल्दी के गांठ का उपयोग सबसे अधिक लाभदायक है और यह समय हल्दी से होने वाले फायदों को कई गुना बढ़ा देता है, क्योंकि कच्ची हल्दी में हल्दी पाउडर की तुलना में ज़्यादा गुण होता है। आपको यह जानकर आश्चर्य होगा कि कच्ची हल्दी के इस्तेमाल के दौरान निकलने वाला रंग हल्दी पाउडर की तुलना में काफ़ी ज़्यादा गाढ़ा और पक्का होता है। कच्ची हल्दी अदरक की तरह दिखाई देती है। इसे जूस में डालकर, दूध में उबालकर, चावल के व्यंजनों में डालकर, अचार के तौर पर चटनी बनाकर और सूप में मिलाकर उपयोग किया जा सकता है। तो आइए जानते हैं इससे होने वाले लाभों के बारे में। कच्ची हल्दी में कैंसर से लड़ने के गुण होते हैं। यह खास तौर पर पुरुषों में होने वाले प्रोस्टेट कैंसर के कैंसर सेल्स को बढ़ने से रोकने के साथ-साथ उन्हें ख़त्म भी कर देती है। यह हानिकारक रेडिएशन के संपर्क में आने से होने वाले ट्यूमर से भी बचाव करती है। हल्दी में सूजन को रोकने का खास गुण होता है। इसका उपयोग गठिया रोगियों को अत्यधिक लाभ पहुंचाता है। यह शरीर के प्राकृतिक सेल्स को ख़त्म करने वाले फ्री रेडिकल्स को ख़त्म करती है और गठिया रोग में होने वाले जोड़ों के दर्द में लाभ पहुंचाती है। कच्ची हल्दी में इंसुलिन के स्तर को संतुलित करने का गुण होता है। इस प्रकार से यह मधुमेह रोगियों के लिए बहुत लाभदायक होती है। इंसुलिन के अलावा यह ग्लूकोज को नियंत्रित करती है, जिससे मधुमेह के दौरान दिए जाने वाले उपचार का असर बढ़ जाता है। परंतु अगर आप जो दवाइयाँ ले रहे हैं बहुत बढ़े हुए स्तर यानी कि हाई डोज की हैं, तो हल्दी के उपयोग से पहले चिकित्सकीय सलाह अत्यंत आवश्यक है। शोध से साबित हो चुका है कि हल्दी में लिपोपॉलीसेकेराइड नाम का तत्व होता है। इससे शरीर में इम्यून सिस्टम मजबूत होता है। हल्दी इस तरह से शरीर में बैक्टीरिया की समस्या से बचाव करती है। यह बुखार होने से रोकती है। इसमें शरीर को फंगल इन्फेक्शन से बचाने वाले गुण पाए जाते हैं। हल्दी के लगातार इस्तेमाल से कोलेस्ट्रॉल सेरम का स्तर शरीर में कम बना रहता है। कोलेस्ट्रॉल सेरम को नियंत्रित रखकर हल्दी शरीर को हृदय रोगों से सुरक्षित रखती है। कच्ची हल्दी में एंटीबैक्टीरियल और एंटीसेप्टिक गुण होते हैं। इसमें इन्फेक्शन से लड़ने के गुण भी पाए जाते हैं। इसमें सोराइसिस जैसे त्वचा संबंधी रोगों से बचाव के गुण होते हैं। हल्दी का उपयोग त्वचा को चमकदार और स्वस्थ रखने में बहुत कारगर है। इसके एंटीसेप्टिक गुण के कारण भारतीय संस्कृति में विवाह के पूर्व पूरे शरीर पर हल्दी का उपटन लगाया जाता है। कच्ची हल्दी से बनी हुई चाय अत्यधिक लाभकारी पेय है। इससे इम्यून सिस्टम मजबूत होता है। हल्दी में वजन को कम करने वाले गुण पाए जाते हैं। इसके नियमित उपयोग से वजन कम करने में सहायता मिलती है। शोध से साबित होता है कि हल्दी लीवर को भी स्वस्थ रखती है। हल्दी के उपयोग से लीवर सुचारू रूप से कार्य करता है। तो हमने आपको अपने चैनल पे बताया हुआ है कि हल्दी के और क्या-क्या गुण होते हैं, लेकिन ये जो आज हमने आप सभी को बताया ये कच्ची हल्दी के गुणों से पूर्ण आज का हमारा वॉइस ओवर था। ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।